आटेकर कॉल की द्वरा यूजर के बैंक डिटेल लेता है वो खुद को बैंक कर्मचारी पता जानकारी लेने की कोशिश करता है अगर यूजर अपनी जानकारी दे देता है तो वो विशिंग आटेक का शिकार बन जाता है दोस्त आपका आइडेंटी कार चोरी करके आपके नाम पर फेक प्रोफाइल बना सकता है और आपके व्यक्तिगत जानकारी का गलत उप्योग कर सकता है ओफर या गिफ्ट का लालच देकर कोई अंजान व्यक्ति आपका नाम और पता जैसी जानकारी लेकर उसका गलत उप्योग कर सकता है तो ऐसे कॉल का आप जवाब ना दे अन्लाइन सोशल मीडिया पर अन्जान व्यक्ति आपकी व्यक्ति जानकारी लेकर आपका एकाउंट है कर सकता है इसलिए अन्जानों को अपनी व्यक्ति जानकारी ना दे आइडेंटिटी थेफ्ट क्या है आपकी व्यक्ति जानकारी जैसे की आपकी इमेल आईडी, मुबाइल नंबर, लॉग इन आईडी, क्रेडिट कार्ड डिटेल, बैंक डिटेल आपकी जानकारी के बिना गलत हातों में जा सकता है और अपने व्यक्ति अतलाग जैसे की आउनलाई शॉपिंग, फेक प्रोफाइल बनाने आदी के लिए उप्योग हो सकता है आपकी जागरुकता, आपकी साइबर सुरक्षा और ऑ्रुकता, ठीजिबरुबर आपकी अंडने अबर सॉपिंट्ट सॉप को रूपिंटिधं। आपकी जाग जागर रुर्ण विडेंबद की आउन में टुफिंग टॉविंग् dieses lot इस्मकस फॉटन की तरिवता हम स्वाय्ट겨 जो जोस्ट जालि यूख करते ही तरित्तार scientifically और स्ट्रित πα्यार करे ज़्यक्त Right OSHेम There दुटन भी कि तुट और आप टेइ7द एलो कि इतर बाइटर कि जो स्कार्जीर झाय Don't be scared 20 mamar ए कि रूडन की सी होन flood Be cool, stop chatting and get out of the chatroom or log off. If someone threatened to harm family members, immediately contact Cyber Police. Internet has changed the way we live. We use internet to communicate, make online payments, upload and download data and many more ways but the online world is full of online threads that can harm unprotected users online online scams prescription is comes online auction lottery scams email scams etc there is need to secure your information from online रोेoneर आफिशेख CAPड सिरेत Sílip लिडार आफिशाने लेखीव ऑस्ते लिए झास्ट से फारे अझेटिज आप्स औरर अविटर नंरोग इन छाफिझरेख उत्राइड रखेट छोडिन सनमस्मा काफभाइन डेरे कर इहें प्रफ लुट कर देक लाइस, विए लग। उंट for safe download make sure that you have an updated anti-virus or anti-spyware software the use all the applications running on your computer before you start do make a practice of using secured website which use the s instead of HTTP check the validity and issuer of the security certificate in the website before doing any downloads read the terms and conditions before installing or running एक प्रिंग अपलिका़ं,Кेल अप्लिकल्योट अम्दान, वेप्लिकित अप्लिक्ष, एक जी दोफ में प्रड़ाइचिट ऑी ओ करिपने खेक्षब और लूटे प्रड़गे का इनताराइचिज, प्रड़गे. the benefit of the data that is Catastral the benefits of your nemm sécurité but it also comes a risk of unwanted access to our personal information follow these steps to protect your account use Passwords that are long and hard to guess Strong passwords are alpha-numeric that is capital and small letters and special characters and numbers avoid using public computers or a shared computer for online transactions लुस्त विच्वोर के बाफिझ सिंट लुकाफिज टाफिगा़ लुरी की स्टेटर अबर वाल्वेट लुटाथ कि लुटाओा दूरिए्ट लुटाओ. और चलोग इको बेवर फ्रॉड फ्राइब अगर कर विप्राइबिट्स के ओम आल टार से भपना प्रेविर मोब एल सोर विष लिए गया जो असे समस्ट्स नो बइस फिए इस अपया इडर्व एल विए टीस देस्ट आजकल मोबाइल फोन बैंकिंग कारियों के लिए सबसे ज़्यादा सुविधा जनक डिवाइस है फोर्ट सर्ज ने सिम स्वैप करना सुरू कर दिया है फोर्ट सर्ज द्वारा किये जाने वाले कुछ स्टेप्स निमन परगार हैं वे फीशिंग द्वारा आपके डिटेल्स और सीम स्वैप करके डुप्लिकेट सिम ले लेते हैं तथा ओरिजणल सिम डिएक्टिवेट होजाता है इस से जितने भी बैंक ओटीपी आते हैं वर डुप्लिकेट सिम में आते हैं जिससे वह असानी से पैसे चुछा लेते हैं इसलिए अगर आपको ऐसे नोटिफिके신 आ हो तो तुरंद अपने नेटवर्क प्रोवाइडर से इसकी सिखायत पर है आपकी जाग रुपता ही आपकी साइबर सुरक्सिया है टिप्स पर स्मार्टफोन सेफटी इसाइब। इसकाइब। इसके मूपनशकर पर हुडने यूशर अपन युबकर यूटर दिविक्सामि इसकांस से अपने मैंटेज। आंड़करे आप्बाट में ही आपने ही इससादे अरूसे का ज्रुक्स tomorrow always manually turn off the location services keep track of permission granted for the apps certain app that you download can control data access for your contact list, gallery and calendar make sure to limit the permissions of an app to only the feature required install antivirus to secure your smartphone regularly scan your device for any malicious apps social engineering is an art of manipulating people the attacker pretend to be someone or something you trust such as credit card company, a government organization or a co-worker after gaining trust, the attacker then exploit it to get what he or she wants usually like money, passwords, account number or other confidential information you can protect yourself, your family and organization by recognizing social engineering attacks before they happen for example, if you receive a phone or an email that there is a problem with your credit card or ask you to update online banking details don't believe it check your accounts by logging in or calling to the customer care college students live in a way where they don't know many people they don't know them this process makes their knowledge easy to make their knowledge they have many resources they have many resources such as pen card, anadhar card and mark sheets which are available to their lives with their lives with their lives once again, if they are available to their lives with their lives पढ़ जाएं तो वे स्टूडेंस को वेक्टिगत और वेफसाइट दोनों रुक से नुकसान पहुचा सकती हैं। स्टूडेंस कॉलेज में हॉस्टिल्स, लाइबरी, कैफिक, आमस्थान पर पढ़ाई, किताबों की ऑनलाइन खरेदारी, सोशल मीडिया तता सिक्षा रिन जैसी सुथाओं का अभियोग करते हैं। ऐसे में स्टूडेंस की पहचान खत्रे में रहती हैं, वे अपने अधार कार्ड नंबर, पैन कार्ड नंबर, माकशीर से पारिवारिक तता गत्तिकत विवरण हो सकते हैं। चोर अपने लाप के लिए इस विवरण तता नाम का दुरुपयोग कर सकते हैं। A computer system threat refers to anything that has the potential to cause serious harm to a computer system There are different ways a Hacker could try to steal your data or infect your computer They are Virus, WOMS, Drawsense, Spyware, Key Lovers, Denial of Service Attacks, Unauthorized Access, Phishing and AdWare. Virus A Virus is a computer program that has the ability to replicate and infect other computers. Viruses are transmitted over networks or via USB drives and other portable media. WOMS A WOM is a specific type of virus. Unlike a typical virus, its goal isn't to alter system files, but to replicate so many times that it consumes hard disk space or memory. WOM victim will notice their computer running slower or crashing. Trozen Trozen horses, commonly referred to as Trozen, are programs. They masquerade as normal safe applications, but their mission is to allow hacker remote access to your computer. Spyware Spyware can steal sensitive data of a user by monitoring internet activity and transmitting that to a hacker and generally takes the form of ads. Keyloggers A keylogger is a software that tracks or logs the keys struck on your keyboard without making you realize your actions are being monitored. Denial of service attacks In this type of attack, the hacker buys and excessive message to the network or server that have invalid return addresses and prevents legitimate users from accessing the service. Unauthorized access Unauthorized access is when someone gains access to a website, program, server, service or other systems using someone else's account or other methods. Fishing Fishing is the fraudulent attempt to obtain sensitive information such as usernames, passwords and quibitka details by disguising as a trustworthy entity in an email. Lottery scan Lottery scan Fishing is the fraudulent attempt to obtain sensitive information. Fishing is the fraudulent attempt to obtain sensitive information. किसी भी आप को डाउंडोड करने से पहले हमेशा उसके नियम और शर्टो को बढ़े किसी भी अंजान नमारे मेसेजंच में रिजल निका फाइल ना करें अन्जान नंबर को ब्लॉक करने के लिए उसके मेसेज बॉक्स में जाके more option में जाएं और ब्लॉक करें WhatsApp के माधियम से अपने व्यक्तिकर जानगारी जैसे की bank account, phone number या password ना भीजें Default download को disable रखें अन्जान लोगों द्वारा भीजें, मेसेज का जवाब ना दें अपने mobile को जाने पे WhatsApp को deactivate कर दें Two-factor authentication को enable करें ताकि 6 secret अंकों के विना आपके WhatsApp का दुरुपयोग ना हो WhatsApp वेब का उपयोग ध्यान से करें, काम के बाद computer से logout ज़रूर करें WhatsApp की ओर से आए payment demand के message का जवाब ना दे अपनी profile picture के एवल अपने contact के logo के साथ share करें जब आप पब्लिक Wi-Fi से connect हों तो WhatsApp का उपयोग ना करें अपने mobile पे हमेशा अपडेटेट एंटिवारस इंस्टॉल करके रखें Web Malware Attacker create malicious software downloads or fake WhatsApp web links through which they may install and distribute malware or otherwise compromise your computer. It is always safe to use WhatsApp Web by directly using official website web.whatsapp.com Unencrypted Backups The backup that WhatsApp create contains the decrypted messages on your device. Avoid abusing, bullying and forwarding hoax calls and other threat messages using WhatsApp. Data Sharing Between Facebook and WhatsApp Facebook-owned WhatsApp share limited information of the user with Facebook. Information like the last time you used WhatsApp and your registered phone number is a part of this data sharing between Facebook WhatsApp families. Turn off data sharing option on your WhatsApp Snooping on other WhatsApp user messages By installing a tricking software or by getting your phone MAC address a hacker may see all your chats, photos and video exchange and call logs. Beware that detecting the presence of spyware in your cell phone is easy but detecting some apps is really tough. The best way to prevent a stranger accessing your WhatsApp is by making sure you never leave your phone lying around or never share your phone with others and regularly check for any strange app installed in your phone. Compromise is a nice way of saying that someone or something has maliciously broken into your computer without your knowledge or permission. What to do when your system is compromised? Don't panic. Isolate your computer from the network. Shut down and remove the hard drive and connect it to another computer as a non-bootable drive. Scan your drive for infection and malware. Preserve the log information resident of the compromised computer. Backup or reload the operating system from trusted media and install updates. Reinstall anti-virus, anti-spyware and other security software prior to any other programs. Scan your data backup disks for virus before you copy them back to your computer. Make a complete backup of your system frequently. What to do when your Facebook account is hacked? To get back into your account, log in to Facebook and follow the instructions to verify your identity. Step 1. Type www.facebook.com slash hacked. Click the button. My account is compromised. Step 2. Then type your email id or full name or your specified mobile number. Step 3. Enter your password that you have used to enter into your account before it got hacked. Step 4. Since your primary account will be changed by handkerb, select send code via SMS. Step 5. You will receive a message with the code. Step 6. Now enter the code which you received through SMS and click continue. In the new window, enter the new password. Always use strong passwords or use past phrases to make it easy to remember and hard to guess the passwords. After logging with your password, go to account settings and change primary email address. Welcome back. झाल झाल